दहेज की मांग करने वाले परिवार की तादाद दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। इसी कड़ी में इंदौर की एक पीड़िता महिला थाना पर पहुंची। पीड़िता ने अपने पति व ससुराल पक्ष पर दहेज प्रताड़ना की धाराओं में केस दर्ज कराया है। नॉनवेज नहीं खाने पर तलाक देने की दी धमकी, दहेज में 1 करोड़ की मांग। जी हां, पूरा मामला इंदौर का है, जहां महिला थाने में पीड़िता निवासी छोटी खजरानी एबी रोड की शिकायत पर उसके पति व ससुराल पक्ष के खिलाफ दहेज प्रताड़ना का केस दर्ज किया गया है। पीड़िता ने बताया कि उसकी शादी जयपुर में अंकित नामक युवक से हुई थी। शादी में पीड़िता के परिवार वालों ने 1 करोड़ रुपए खर्च किए थे। उसके बावजूद भी ससुराल पक्ष दहेज में 1 करोड़ रुपए की मांग कर रहा है और उससे नॉनवेज नहीं खाने पर तलाक देने की धमकी देते हैं। पत्नी और उसके परिवार वालों ने कई बार समझाया, उसके बाद भी पति की प्रताड़ना कम नहीं हुई, जिसके बाद महिला ने त्रस्त होकर महिला थाना पुलिस की शरण ली है। वहीं पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
अब फरियादी इंदौर की रहने वाली है, उसका ससुराल जयपुर में है, राजस्थान में। उसके पति अंकित उसको छोटी छोटी बातों को लेके परेशान करते थे तथा उसको नॉनवेज खिलाने के लिए ज़बरदस्ती करते थे कि तू खा नहीं तो तलाक दे देंगे। उसकी शादी में लगभग 1 करोड़ रुपए का खर्चा किया है, उसके बावजूद भी वो लोग उसको शारीरिक मानसिक रूप से प्रताड़ित करते थे।
क्या कह रहे थे ससुराल पक्ष किस तरह से प्रताड़ित कर रहे थे और क्या मांग की जा रही है?
छोटी छोटी बातों पे ताने देते थे और दहेज की मांग करते थे, और जो भी सामान दिया था वो भी रख लिया उसका।
कितना दहेज और मांगने की बात कर रहे थे इसमें और कितना मांग की जा रही है फरियादी के पक्ष में?
1 करोड़ की वापस से मांग कर रहे थे।
आपका परिचय।